मेरे भी सपने हैं जो मैं पूरा करना चाहते हूं तो मैं मेहनत कर रहे हूं तो यहीं कहूंगी कि मुझे सपोर्ट करें अदाब आप देख रहे हैं दावर्ग नियूज और मैं हूँ आपके साथ असलम खान जम्मू कश्मीर के युवा जो हैं युवा पीडी की बात करें तो जम्मू के वेमॉल के बाहर उन्हों टी स्टाल लगाया था और उसके बाद बठिंडी में मका मस्जिद के पास एक बीटेक चायवाला वो फेमस हुआ और ऐसे ही चलते आज बठिंडी के पास हम खड़े हैं और आप देख सकते हैं कि स्टूड़न्ट चायवाली जो है वो क्या वज़ा रही होंगी आप लोग समझ सकते हैं कि इस महंगाई के दोर में कहीं पे जॉब करने के लिए जाना बड़ा मुश्किल काम है और खास करके वो तब जब के एक महिला को काम करने के लिए निकलना पड़े ऐसे वक्त में ये डिसीजन इनका लेना किस तरह से इनक कशाने की कोशिश करते हैं कि इनोंने किस वज़ा से ये टी स्टाल खोला है और इनके पास कौन-कौन से ऐसी खास्यत है कि लोग इनके पास भी चाय के लिए आएंगे इंसे बात करेंगे और पूशेंगे कि इनके दिमाग में क्या आया है और चाय की ही एक जो है वो तो यह किस तरह से आपके दिमाग में आया कि अगर आप चाय का स्टाल क्योंगी बहुत सारे महिलाओं के लिए और भी बहुत सारे काम हैं लेकिन चाय का ही स्टाल लगाना क्यों आपके दिमाग में आया एक्चली मैंने जो एंबी एचाय वाला है ग्रैजवेट चाय वाली है मैं उनसे बहुत मोटिवेट हूं और मैंने तो यह काफी पहले सोचा हुआ था बट फैमिली प्रॉब्लम से फैमिली इचु थे अब लड़की के लिए इजी नहीं होता है और उपर से अगर एक वो मुस इसी तरह का हां मैंने अकाउंटेंट का कोर्स किया था तो मैंने अकाउंटेंट की जॉब करी थोड़े टाइम लेकिन वह एंबी चाय वाले ने बात कही थी कभी भी ऐसे मत बनों कि बड़े लोगों आपको इस्तमाल करें अपने सपने पूरे करने के लिए अपने सपने प कर रहे हैं और यह स्टुडेंट चाहे वाली करके नाम इसलिए बिकाज जमू में पढ़ाई का बहुत अच्छा माहुल है तो मुझे लगता है कि स्टुडेंट्स मुझे सपोर्ट करेंगे तो एक चीज और मैं आप से पुछना चाहूंगा कि जैसे के आपने चाही का स्टाल लगाने का डिसीजन लिए क्या आपकी फैमिली को किस तरह से मोटिवेट किया चाही का स्टाल लगाने के बाद स्टार्ट करने से पहले उनको पता ही नहीं था उनको हफ्ता दस दिर उनको पता ही नहीं था कि मैंने चाही की स्टॉल लगाई उनको लगता था मैं अकाउंट चला था तो मतलब वो थोड़ा सैड हुए थे पापा भी सैड हुए थे वो बोर रहे थे कि तुमने इतनी अच्छी खासी अकाउंटेंट की जॉड़ के ये तुम काम कर रही हो चाहेगा वो भी नॉमल सी बात है कोई भी पेरेंट्स नहीं चाहेंगे कि उनकी बेटी ऐसे मतल मासिकल की जैसे महिला जो है वो अधिकल गरसे नहीं निकलती है और काम करने के लिए जब उनको जाना पड़ता थो शर्मारतियंग फोड़ा प्रहेज करती है उनके लिए आप की तरफ से क्या मैसिज रहेगा सबको बहार निकलना चाहिए अब जैसे आद्मी होता है वो बह लड़कों के लिए उतनी होती है बस यह थोड़ी हम्मत हो हो साथ बाहर निकाले तो कुछ बनता है ऐसे निए बनता है व्यूवर्स हमारे आपको देख रहे हैं उनके से अगर कोई आप कुछ बात करना चाहें मैं तो यह कहूंगी कि अगर जमु निकल रही है और अपने फैमिली के खिलाफ जाके उसने एक स्टैप उठाया है तो मैं तो यही कहूंगी कि मुझे सपोर्ट करें एक्चली मुझे सपोर्ट की भी जरूरत है और जैसे बाकियों को सपोर्ट मिलता है एटलीस स्टूडेंट्स तो करेंगी बिकाज मैंने स्टूडेंट्स के नाम पे कोई काम खोला है और लड़कियों को भी करना चाहिए और उनको मैं यही कहूंगी कि बी इंडबेंडेंट, सेल्फ डिपेंड बनो और अपने लिया खुद स्टैंड लो और खुद आ गया हो एक महिला के लिए गर से निकल के ऐसे में काम करना जो है वो बड़ा मुश्किल होता है और लड़की के लिए यह इस तरह का काम करना जो है यह बहुत ही एक किमत बरा काम है और लड़कियों को तो वैसे भी गर से निकलना इतना अलोड नहीं होता और इसके चलते आप समझ सकते हैं कि एक महिला ने जैसे जो लगाया है और इससे बहुत सारी महिलां को भी परेड़ना मिलती है कि गर से निकल के काम करना चाहिए और अगर अपने सपनों पे खरा उतरना है तो गर से तो निकलना ही होगा फिल्हाल मुझे और मेरे सही होगी कैमरे मैंन को दीजी अजाज़त और आप देखे रही है दावर की नियूज